तो बच्चों, शुरुआत करते हैं अपने नए चैप्टर की, जिसका नाम है मूविंग चार्जेस एंड Magnetism. इस चैप्टर के हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव आपकी स्क्रीन पर हैं। हम जानेंगे Magnetism क्या होता है, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के कॉम्बिनेशन में एक चार्ज पार्टिकल कैसे मूव करता है, एक करंट कैरिंग कंडक्टर जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है हम उसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, और साथ ही साथ कुछ मैग्नेटिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइसेस के बारे में जैसे सोलेनॉइड और टोराइड। हम गैल्वेनोमीटर की फंक्शनिंग भी पढ़ेंगे कि एक्चुअल में इंटरनल स्ट्रक्चर क्या होता है गैल्वेनोमीटर का, जिससे वो फंक्शन करता है। तो बच्चों, आगे बढ़ने से पहले हम जान लें कि किस सिंबल का क्या मतलब होता है। कैपिटल वी मतलब वोल्टेज, स्मॉल we मतलब वेलोसिटी। ये जो तीसरा सिंबल आपकी स्क्रीन पर है इसका मतलब है फ्रीक्वेंसी, इसे न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। चौथा सिंबल है करंट का, कैपिटल I, और स्मॉल एल लेंथ को रिप्रेजेंट करता है। तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक से, which is the introduction to Magnetism. Screen पर बहुत बड़ा बार मैग्नेट आपके रखा हुआ है और अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे खूबसूरत बात इसकी यह है कि इसके एंड्स पे यानी इसके पोल्स पे ये जो आयरन फिलिंग्स हमने स्प्रिंकल करी हैं ये चिपक गई हैं, ज़्यादा कंसंट्रेटेड हैं। आप सबको एक हिंट मालूम ही चल गई होगी कि ऐसा क्यों होता है। टेंथ क्लास में भी हमने आयरन फिलिंग्स वाला एक्सपेरिमेंट करा था। एक्चुअली आयरन फिलिंग्स का कंसंट्रेशन हमें यह दर्शाता है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है। ये मैग्नेटिक फील्ड होता क्या है, इसकी स्ट्रेंथ किन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, धीरे धीरे करके हम इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो के माध्यम से देंगे। Magnetism, आखिर Magnetism होता क्या है, पहले ये समझें। जब भी कोई मैग्नेटिक मटेरियल अगर हम मैग्नेट के आसपास लाते हैं तो वो एक तरह का अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स एक्सपीरियंस करता है। इनके इस इंटरेक्शन को, इस फिनोमिना को हम Magnetism कहते हैं। बट ये Magnetism होता क्यों है, आखिर क्या चीज़ है जिसके कारण Magnetism होता है? तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर ये है कि magnetic force is the driving factor behind Magnetism. यानी कि कभी भी दो मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट्स को हम करीब लाते हैं, वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं in form of application of magnetic force. ये भी एक तरह का फोर्स है बच्चों, जैसे एक इलेक्ट्रिक फोर्स होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, जहाँ पर दो मास बॉडीज़ आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं। इलेक्ट्रिक फोर्स में, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आपने पढ़ा है कि दो पॉइंट चार्जेस खुद को अट्रैक्ट करते हैं या रिपेल करते हैं। वैसे ही कुछ उसी प्रकार मैग्नेटिक फोर्स भी काम करता है।
हमारा पहला कंसेप्ट वीडियो आधारित है बच्चों relationship between moving charges and magnetism. जी हाँ, हिंट आपको यहीं पे मिल गई है कि हम अब चार्ज को मूव कराएँगे और देखेंगे कि आखिर Magnetism कैसे अराइज होता है। तो बच्चों 1820 में क्या हुआ, मैं एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ आपको। जो ऑर्स्टेड है हमारे साइंटिस्ट, I mean थे, वो एक यूनिवर्सिटी में एक एक्सपेरिमेंट, एक डिमॉन्स्ट्रेशन परफॉर्म कर रहे थे। 1820 की बात है। तो उन्होंने क्या किया, जब वो कॉपर कंडक्टर के थ्रू करंट पास करवा रहे थे तो गलती से उन्होंने मैग्नेटिक कंपास वहाँ पे छोड़ दिया और डेमोन्स्ट्रेशन के टाइम पे ही उन्होंने ऑब्जर्व करा कि जैसे जैसे वो कंडक्टर के थ्रू पास होने वाले करंट को चेंज करते हैं या जब भी करंट पास होती है कंडक्टर से, पास में रखी हुई नीडल डिफ्लेक्ट करती है। तो यहीं से उनको क्यूरियोसिटी जागी कि आखिर कुछ ना कुछ रिलेशनशिप तो है। तो उन्हीं, उनकी जो ऑब्जर्वेशन थी ये, यही हमारे पूरे Magnetism या बोलें कि इलेक्ट्रिसिटी को Magnetism से जोड़ने वाली जो पूरी थ्योरी है, इसका आधार बनती है। तो इस तरीके से हमने स्टैब्लिश करा, I mean Oersted ने स्टैब्लिश करा कि मूविंग चार्जेस जो है मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। डेमोन्स्ट्रेशन के बाद वो अपनी लैब में गए और उन्होंने क्या किया, उस कॉपर कंडक्टर के थ्रू पास होने वाले करंट के मैग्नीट्यूड को भी चेंज करा। जब उन्होंने मैग्नीट्यूड चेंज करा, मैग्नीट्यूड बढ़ाया, तो उन्होंने ऑब्जर्व करा कि डिफ्लेक्शन ज़्यादा हो रहा है। फिर घटाया तो डिफ्लेक्शन का अमाउंट कम हो गया। फिर उन्होंने क्या किया कि करंट की पोलैरिटी चेंज कर दी, यानी करंट की डायरेक्शन चेंज कर दी। जैसा ही उन्होंने ऐसा किया, डिफ्लेक्शन का जो डायरेक्शन था वो भी चेंज हो गया मैग्नेटिक कंपास में। यानी कि ये सारे जो फैक्टर्स थे ये क्लियर कट एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश कर रहे थे करंट से, करंट और Magnetism के बीच में।